नमस्कार खुलेंगे दुनिया के रास राजणामा दुनिया के साथ में प्रिया मनीपूर में तीन माई से जारी हिंसा के भी शुकरवार सुबह से खबरे आ रही थी मुख्यबंतरी एन बिरिन सिंख कुरसी छोड़ने वाले हैं वे दोपर तीन बजे राज़पाल अनुसु या उईके से मिलकर अपना इस्तिफा सोब देंगे हलाकि अटकलों के बीच सेकडो महिला इंफॉल में राजभावन के सामने पहुची महिलाओं ने विरिन सिंख से इस्तिफा ना देने और हिंसा फैलाने वालों के खिलाफ सक्त एक्षन लेने की मांगी उधर मुख्यमंतरी ने शाम चार बच कर एक मिट पर ट्वीटर पर लिखा इस मोड पर तो मैं इस्तिफा नहीं देने वाला हूँ यानि विरिन सिंख ने साफ कह दिया कि वे मुख्यमंतर की कुरसी नहीं छोड़ रहे हैं रिपोर्ट्स के मताबिक एक वरिश्यमंतरी ने दावा कि मुख्यमंतरी एन विरिन सिंख आज इस्तिफा देने वाले थे लेकिन जनता के दबाव में उन्होंने अपना मन बदल दिया विरिन सिंग गवर्नर हाउस के लिए निकल रहे थे इसी दुरान अपने घर के बाहर समर्थकों के प्रदर्शन को देखने के बाद वे वापस लोड़ गए विरिन सिंग के घर के बाद सिक्ड़ों की संख्या में महिलाओं ने यूमेन चेंड बनाया और कहा की वे नहीं चाती थी कि उनके सीएम इस्तिफा दे उनके इस्तिफे की एक कौपी भी तब फार दी गई जब दो मंतरी इसे लेकर सीएम हाउस के भार आए और उसे प्रदर्शन कर रही महिलाओं को सोपा ऐसे ही बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ नहीं लेखा